Xiaomi के बारे में अधिकतर लोगों को यही पता है कि ये एक स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि ये कंपनी स्मार्टफोन से अलग और भी चीजें बनाती है। इसी कड़ी में अब Xiaomi ने एक electric बाइक को पेश किया है। आज हम आपको Xiaomi की इस electric बाइक के बारे में बताने जा रहे हैं, पर उसके पहले प्लीज आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस ना करें। कंपनी ने इस बाइक को टी वन नाम से पेश किया है और कंपनी इसे क्राउड फंडिंग के जरिए बनाने की कोशिश कर रही है। बात करें इस बाइक की वर्तमान कीमत की तो इसकी कीमत दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे युवान या फिर इकतीस हजार रुपए होगी। खबरों की माने तो कंपनी इसे 4 जून से चीन के बाजारों में बेचना शुरू कर देगी। कंपनी ने इस बाइक को बनाते हुए कई बातों का ध्यान रखा है और इसके पार्ट्स ऐसे हैं जो कि फायर रेसिस्टेंस मटेरियल और पेंट का इस्तेमाल करके बने हैं। साथ ही बाइक में हाई सेंसिटिव डिजिटल डिस्प्ले जो कि लाइट के बेस पर काम करती है। इसमें एक शानदार हेडलाइट भी है जो कि लो बीम के साथ 5 मीटर और हाई बीम के साथ 15 मीटर तक की रोशनी दे सकती है। बेहतर कंट्रोल के लिए बाइक में अगले पहिए में हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक और पिछले पहिए में ड्रम ब्रेक मिलेंगे। Xiaomi की इस बाइक की एक खास बात यह भी है कि इसमें 14000 mAh की बैटरी है जो कि एक बार चार्ज होने पर पूरे 120 किलोमीटर तक चल सकती है। साथ ही इसे पावर देने के लिए इसमें 350 वॉट का ब्रशलेस मोटर है जो कि इसे शानदार पावर देता है। अब ये बाइक भारत आएगी या नहीं वो अभी तक हमें कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिली है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि ये बहुत ही शानदार बाइक है और हमें इसका इंतजार जरूर रहेगा। आप क्या कहते हैं हमें जरूर बताइए और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you very much.